जब दिल चाहे डिलीशियस डिश तो सर्च करें my kitchen my dish. My kitchen my dish is open. Please subscribe and hit the bell icon for daily notifications. अस्सलाम वालेकुम, hello and welcome to my kitchen my dish. दोस्तों, मैं आज आपको चिकन के cutlets बनाना बताने जा रही हूँ। ये बड़ी अच्छी स्नैक्स की रेसिपी है, इवनिंग स्नैक्स में, रमज़ान के अफ्तार में और ब्रेकफास्ट में और बर्गर बनाने के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है ये। बहुत ही टेस्टी होते हैं ये। तो इन्हें अगर बर्गर बनाते हैं तो ये बहुत अच्छे टेस्टी लगता है, वो बर्गर बहुत टेस्टी होता है। इसके लिए मैंने आधा किलो चिकन का कीमा लिया है और ये breadcrumbs लिए हैं मैंने। आठ ब्रेड के क्रम्स, ब्रेड के पीसेस को लेकर मैंने उसे दस सेकंड तक मिक्सी में ड्राई रन किया और ये बनकर तैयार हो गए हैं। इसके लिए मैंने एक बड़ी प्याज को बारीक ग्रेट कर लिया है और ये थोड़ी सी एक बंच धनिया की पत्ती को काट लिया है, एक चाय का चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी kasuri methi, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच jeera powder, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नींबू एक और garam masala powder one tablespoon और नमक। और साथ में लगेगी मुझे दही और कुछ Coating के टाइम पर मुझे seviyan लगेंगी। मैंने भुनी हुई बनारसी seviyan ली है, उन्हें बारीक तोड़ लिया है। तो देखिए इसे कैसे बनाते हैं। मैंने चिकन को मिक्सिंग बोल में डाल दिया। चिकन बिल्कुल बारीक कुटा हुआ चिकन है और इसके अंदर मैंने ये breadcrumbs ऐड कर दिए। breadcrumbs अगर ना हो आपके पास तो आप ब्रेड को पानी में भिगो कर भी, पानी निचोड़ कर उसे भी मैश करके यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर मैं डालूंगी ये प्याज। ये प्याज बारीक ग्रेट करके डालने से ये बहुत सॉफ्ट बनते हैं cutlets. और धनिया बारीक कटी हुई और ये मैंने एक चाय का चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया। थोड़ी सी kasuri methi डालेंगे, एक चाय का चम्मच जितना डालेंगे। ये वन टेबल स्पून है इसलिए मैंने इसमें से बचा दी। और ये वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसे आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। जीरा का jeera powder, काली मिर्च पाउडर दोनों को आधा आधा चाय का चम्मच लिया है। और एक टेबल स्पून मैंने garam masala powder लिया है और दो tablespoon ginger garlic paste add करेंगे। ये ध्यान रहे कि कीमे में पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नमक स्वादानुसार मैंने एक चाय का चम्मच भर के नमक डाला है इसके अंदर। ये मेरा टेबल स्पून है इसलिए मैं उससे थोड़ा थोड़ा करके डालती हूँ। मुझे अंदाज़ा है कि एक चाय का चम्मच कितना होगा। और इसमें नींबू का रस निचोड़ देंगे, ऐसे निचोड़ेंगे कि उसके बीज उसके अंदर ना जाए। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, हाथों का यूज़ करते हुए मिक्स करेंगे तो ये cutlets का टेक्सचर बहुत अच्छा बनेगा।
अब ये बहुत रूखा हो गया क्योंकि breadcrumbs भी मेरे सूखे हुए हैं, कीमे में से भी मैंने पानी बहुत निचोड़ दिया था, प्याज में से भी निचोड़ दिया था, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा एक टेबल स्पून पानी ऐड किया है। अभी मैं इसके अंदर चार टेबल स्पून दही यूज़ करूँगी। गाढ़ी एकदम थिक घर की जमाई हुई दही है, वो भी मैं फोर टेबल स्पून डालूँगी। उससे भी ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं cutlets. अगर cutlets में इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे तो cutlets हार्ड हो जाते हैं क्योंकि उसके अंदर breadcrumbs पड़े हुए हैं। दही को थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। वैसे मैंने चार टेबल स्पून दही डालना है इसके अंदर, मैं तीन टेबल स्पून डाल चुकी हूँ। अभी वन टेबल स्पून मैं इसकी कंसिस्टेंसी देखने के बाद डालूँगी। वन टेबल स्पून दही और ऐड करनी पड़ेगी इसकी सॉफ्टनेस के लिए। breadcrumbs डालना इसके लिए ज़रूरी है कि उससे टेस्ट भी एनहेंस होता है और उसका वो बहुत अच्छा बाइंडर है cutlets का। वैसे चिकन का कीमा भी अपने आप में अच्छे से बाइंड हो जाता है, पर फिर भी breadcrumbs मिलाने से उसकी बाइंडिंग भी अच्छी होती है, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा इन्हेंस हो जाता है। तो ये मैंने मिक्स कर दिया। चाहे तो दस मिनट तक इसे मैरिनेट होने रखते हैं, ना चाहे जल्दी है तो ऐसे भी बना सकते हैं। और अपनी मनपसंद शेप के बनाएं, अपनी मनपसंद साइज़ के बनाएं। मैं मुझे बंद के अंदर बनाना है तो मैं वैसे बना रही हूँ। ये देखिए मैंने seviyan, बनारसी seviyan ब्राउन भुनी हुई हैं, बिल्कुल भूनते टाइम पर वो छोटी छोटी टूट गई हैं, उन्हें इसके ऊपर लगा दिया। उन्हें चिपकना चाहिए, इसे इतना सॉफ्ट होना चाहिए कि वो seviyan अच्छे से चिपक जाएं उसके ऊपर। ये देखिए मैंने सारे कबाब, सारे cutlets बना दिए हैं। करीब चालीस cutlets बने हैं आधा किलो कीमे में। और सेवियों को मैंने बहुत अच्छी तरीके से दबा दबा कर उनके ऊपर चिपका दिया है। इस साइज़ के बनाए हैं। छोटे वाले बर्गर के बन जो होते हैं उसके बीच में इन्हें लगाकर हमें सर्व करना है। अब फ्राई करने की तैयारी करनी है तो उसके लिए मैंने दो अंडे तोड़ लिए और इसके अंदर ऐड करेंगे दो चाय का चम्मच दूध। देखिएगा अभी, ये देखिए दो का दो चाय का चम्मच दूध डालने से जो अंडे की Coating करके जब हम उसे फ्राई करते हैं तो उसमें से ऐसे थ्रेड जैसे निकलते हैं और वो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ऑयल पूरा गर्म हो गया है और मैं इन्हें फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ। देखिए इन्हें फ्राई करते टाइम पे इन्हें भी ओवर क्राउडेड नहीं करना है। ऑयल को पूरा गर्म होने के बाद मीडियम आंच कर देनी है और मीडियम आंच के ऊपर इसे चार से पाँच मिनट तक फ्राई करना है क्योंकि चिकन कच्चा है और उसे पकना चाहिए। और इतनी देर में फ्राई करने में ये गोल्डन ब्राउन भी हो जाएंगे, अंदर से पक भी जाएंगे और क्रिस्पी भी हो जाएंगे। तो ये अंदर से सॉफ्ट रहेंगे और बाहर से क्रिस्पी रहेंगे। इसी तरीके से मैं सारे फ्राई कर लूँगी। ये देखिए मैंने एक प्लेट में डिश आउट किया है। इसे लेमन के साथ में, हरी चटनी के साथ में, केचप के साथ में और चाहे जिस भी डिप के साथ में आप पसंद करते हो यूज़ करें। Take a very good care of yourself and your family. Bye.